Hello everyone, welcome to JNT online classes. और आज की क्लास में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ यूकेजी का हाफ ईयरली वर्कशीट प्रैक्टिस और हिंदी की। जैसा कि मैंने आपको प्रॉमिस करा था कि नेक्स्ट वीडियो आएगी वो हिंदी की यूकेजी की हाफ ईयरली की प्रैक्टिस शीट होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के, लेकिन उससे पहले एक बात, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा और पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं मेरे चैनल को, मैंने खुद देखा 80% लोग ऐसे हैं वो वीडियोस देखते तो हैं लेकिन बस एक सब्सक्राइब पे क्लिक करना होता है, जस्ट एक बार उसको क्लिक करना है और कुछ नहीं करना, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसे नहीं लगते। सिर्फ एक सब्सक्राइब का जहाँ पे लिखा होता है ना उसको जस्ट एक बार टच करना होता है बस, और कुछ नहीं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं इसी उम्मीद से कि आप डेफिनेटली मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन से शुरू करते हैं। अगर बच्चा यूकेजी में है और हाफ ईयरली वो देने जा रहा है तो सबसे पहले उसे अ से अंगा तक और क से ज्ञ तक अच्छे से आना चाहिए, क्योंकि यूकेजी में आते आते हम बच्चों को टू लेटर, थ्री लेटर और फोर लेटर स्टार्ट करवा देते हैं रीडिंग। तो उससे पहले बच्चों के जो बेसिक्स है ना ये क्लियर होने बहुत ज़रूरी है। अ से अंगा, क से ज्ञ तक ये चीज़ें बच्चों को अच्छे से आनी चाहिए। तो इस चीज़ की प्रैक्टिस आपको बहुत बढ़िया तरीके से बच्चों को करानी है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है खाली जगह भरो। तो हमें इस तरह से थोड़ा सा कंफ्यूज करके देना है बच्चों को। तो जैसा कि आपने देखा यहाँ पे ना अ से मैंने शुरू नहीं करा है, बीच में से कहीं से भी स्टार्ट करा है। तो बस इसी तरह से हमें बच्चों को देना है यहाँ पर। जैसा मैंने पहले भी बताया हुआ है कि जो बच्चे हैं ना वो एक सीक्वेंस लर्न कर लेते हैं, तो हमें अगर सीक्वेंस नहीं लर्न करानी, उनको रटवाना नहीं है, तो चीज़ों को हमें बीच बीच में से देना पड़ेगा। यहाँ पे छोटी ई से शुरू करा, उसके बाद आगे के दो जो वर्ण हैं वो मैंने गायब कर दिए, फिर भी बाद में ओ से शुरू करा, फिर आगे के दो वर्ण गायब कर दिए। यहाँ पे क से शुरू करा, फिर प से, फिर य से। तो मैंने एक सीक्वेंस में नहीं दिया, उनको बीच बीच में से दिया है, ठीक है। तो खाली जगह भरो, एक इसकी प्रैक्टिस करानी है। उसके बाद है चित्र देकर वर्ण मिलाओ। तो देखिए जब क्वेश्चन पेपर बच्चों का बनता है ना तो हर बच्चे के हिसाब से बनता है। एक ऐसा बच्चा जिसको बिल्कुल अच्छे से सब कुछ आता है, और एक ऐसा बच्चा जो एवरेज होता है, और एक ऐसा बच्चा जो बहुत ही कम कर पाता है। तो सबके हिसाब से क्वेश्चन पेपर एक फॉर्मेट तैयार होता है। तो इसीलिए कुछ क्वेश्चंस बहुत इजी भी मिलेंगे। अब आप बोलेंगे अगर बच्चे को क ख ग अच्छे से आता है तो ये सब देने की क्या जरूरत है। तो जैसा मैंने बताया ना, हर बच्चे के हिसाब से पेपर बनाया जाता है। जैसे प से पतंग, तो यहाँ पे मैच करना है, ट से टमाटर मैच करना है, इसी तरह से च से चम्मच यहाँ पे मैच करनी है, ब से बतख यहाँ पे मैच करनी है, ठीक है ना। तो मैं जल्दी जल्दी वीडियो बनाती हूँ क्योंकि मेरे को बहुत लेंथी वीडियो देखना, बनाना और आ, सच में मैं समझ सकती हूँ कि एक लंबी वीडियो देखना बहुत बोरिंग होता है तो इसलिए मेरी कोशिश ये है कि बहुत छोटी से छोटी वीडियो और कम से कम टाइम में मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर सकूँ क्योंकि बड़ी वीडियोस देखना मुझे भी बहुत बोरिंग लगता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव, चित्र देखकर शब्द मिलाओ। अब यहाँ पर वर्ण का जो अकेले का काम है वो खत्म, अब जो है वो ग्रुप में शुरू हो गए, यानी कि two letter, three letter and four letter word start हो गए हैं। तो कप कहाँ लिखा है, बच्चे को मैच करना है, क प कप। ये है कलश, कलश कहाँ लिखा है, बच्चों को ढूंढना है, मैच करना है। छोटी छोटी वर्कशीट्स बना के प्रैक्टिस कराइए, बहुत सारा एक साथ बच्चों को देंगे तो बच्चे भी करना भी पसंद नहीं करेंगे और थोड़ा कंफ्यूज भी हो जाएंगे। तो छोटी छोटी प्रैक्टिस कराइए। जैसे ये वाला क्वेश्चन है, इसकी दो से तीन दिन एक छोटी सी वर्कशीट बना के मैंने पहले भी शेयर किया हुआ है, अगर प्रीवियस वीडियोस आपने देखी हो तो आपने देखा होगा कि छोटी वर्कशीट्स कैसे बनानी है, वो मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है, ज़रूर देख लीजिएगा अगर नहीं देखा हो तो। उसके बाद है चित्र देखकर नाम लिखो। जैसे यहाँ पे मटर बनी है तो यहाँ पे लिखना है म ट र, मटर। यहाँ पे खत है तो यहाँ पे थ्री लेटर और फोर लेटर मैंने दोनों ही तरह के दिए हैं। टू लेटर है, three letter and four letter है। जैसे बर्तन, तो बच्चों को इतनी प्रैक्टिस हमें करा देनी है क्योंकि यूकेजी में आते आते ना मात्राएं इंट्रोड्यूस हो जाती हैं। हाफ ईयरली के बाद मात्राएं स्टार्ट कर देते हैं कई स्कूल्स में। चलिए उसके बाद है वर्णों को जोड़कर लिखो। यहाँ पे सारे वर्ण लिखे हैं, इनको जोड़ जोड़ के लिखना है, जैसे क म ल, तो यहाँ बच्चों को पूरा लिखना है। और सच बताते हैं, इस ये जो टॉपिक है ना, इनके ऊपर बहुत अच्छी वर्कशीट बन जाती है छोटी छोटी, और बच्चों को करने में मजा आता है क्योंकि बच्चे देख लेते हैं यहाँ पे लिखा है मुझे वही तो लिखना है, तो उनके लिए बहुत ही इजी होता है। साथ के साथ जितने भी वर्ण हैं उनकी प्रैक्टिस। और जब भी बच्चों को स्पेशली हिंदी लिखवाएं उनको दो चीज़ें बोलिएगा कि बेटा एक तो बोल बोल के लिखो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है बोल के लिखना, और प्रोनाउंसिएशन जो है वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। बच्चे बहुत गड़बड़ करते हैं प्रोनाउंसिएशन में, जैसे श से षटकोण है और श से शलगम, तो इस तरह से बड़े कंफ्यूज होते हैं बच्चे कि हमें लिखना कौन सा है। तो ये सब प्रैक्टिस करानी बहुत ज़रूरी है। खाली जगह पर वर्ण लगाकर शब्द पूरा करो। जैसे यहाँ पर है अचकन, तो अ च क न अचकन, ब र ग द बरगद। तो इस तरह से हमें बच्चों को देना है। ओके, उसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब हिंदी में गिनती है और गिनतियां बच्चों को आपको सिखानी है हिंदी में अच्छे से एक से लेके दस तक अच्छे से गिनती सिखा देनी है। यहाँ पे काउंटिंग नॉर्मल दे रखी है, उसके हिंदी काउंटिंग लिखनी है। और यहाँ पे हिंदी मतलब जो दूसरी तरह की होती है, इस तरह की, ऐसे।
अगर आपने देखी होगी, इस तरह से जो हिंदी काउंटिंग होती है वो वाली। उसके बाद यहाँ पे काउंट करके लिखना है, लेकिन हिंदी की गिनती लिखनी है इस तरह की। ये वन टू थ्री नहीं लिखना है, हिंदी की गिनती लिखनी है। तो ये थे दस तरह के क्वेश्चन जो हाफ ईयरली एग्ज़ाम में बच्चों के आते हैं। बाकी तो आप सिलेबस को फॉलो करिएगा, जिस अकॉर्डिंग हर स्कूल का हिसाब अलग होता है, मैंने पहले भी बताया है, हर स्कूल का सिलेबस अलग होता है, आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग चलना है, बट ये बेसिक्स हैं जो आते ही हैं ज़्यादातर, तो इसलिए मैंने सोचा चलिए आपके साथ शेयर करती हूँ, आपको बहुत बड़ी एक हेल्प हो जाएगी अगर आपको पहले से थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि किस तरह से वर्कशीट बनानी है और किस तरह से सिलेबस आ सकता है, क्या चीज़ हम बच्चों को एक महीना पहले से थोड़ा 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 करके कवर कराना शुरू करें, क्योंकि बच्चों पे नहीं तो एक साथ बहुत ज़्यादा बर्डन आ जाता है। तो चलिए ये थी आज की वीडियो, आई होप आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि फटाफट से आपको आने वाली वीडियोस मिल सके। तो चलिए मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.